गर्दन पर जम्य मैल को साप करने का आसाम तरीका अचकर समय की कमी के कारण लोग अपने कुछ सवेधनसील हिस्सों पर सफाई करना भूल जाते हैं गर्दन की तोचा बहुत ही कोमर और सवेधनसील होती है हम अक्सर अपने सरीर की सफाई करते वक्त गर्दन की सफाई पर विशेश धियान नहीं दे पाते हैं और धूर मिट्टी की परत हमारी गर्दन पर जमने लगती है जिस कारण हमारी गर्दन का रंग काला पढ़ने लगता है गर्दन साप करने के असान तरीके इस्टीमिंग आप इहां एक छोटा तौलिया ले कर उसे गरम पानी में डीप करे फिर तौलिये से अत्रीक पानी को निचोर कर तौलिये को अपनी गर्दन पर लपेटे पांस मिनर तक तौलिये को ऐसे गर्दन पर लगा रहने दे एक्स फ्लो ली एटिंग अब आप एक चमच नमक, एक चमच बेकिंग सोडा और तीन चमच नारियाल तेल ले फिर इन तीनों को एक बाउर में लेकर मिक्स कर ले अब इस मिक्स को लेकर अपनी गर्दन पर लगा ले वाइटिंग एक छोटा बाउर लेकर उन सब चीजों को मिक्स कर ले निम्बू का रस दूद में मिलाने से दूद जम जाता है और पेस्ट गारा बन जाता है इन सब चीजों को मिलाने से पेस्ट हलका पिला बन जाता है पेस्ट बनने के बाद इसे गर्दन पर लगा कर दस मिनट के लिए छोड़ दे